Sarhad Ke Us Paar में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इंडिया के क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई ने आईसीसी के हाथ Pakistan Cricket बोर्ड को एक पैगाम भेजा है कि जी आईसीसी की चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में जो कि पाकिस्तान में होनी है, पाकिस्तान जिसका होस्ट है, तकरीबन 29 साल के बाद पाकिस्तान कोई आईसीसी का इवेंट होस्ट करेगा, उसमें भारत की टीम जो है वो शामिल नहीं होगी। इसके ऊपर पाकिस्तान की तरफ से भी फिर रद्द-अमल आया। हिंदुस्तान की तरफ से जितनी भी इसके ऊपर बात हुई है मीडिया में, I am sure आप लोगों ने भी वो देखी होगी। कोई खुलकर हमारे सामने कोई डॉक्यूमेंट नहीं है इंडियन क्रिकेट बोर्ड की तरफ से या इंडिया की गवर्नमेंट की तरफ से। बस ये है कि आईसीसी के हाथ एक पैगाम भिजवाया है पाकिस्तान को इंडियन क्रिकेट बोर्ड ने कि जी हम अगले साल आईसीसी की चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत नहीं करेंगे। तो आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि भाई आखिर इंडिया को मसला क्या है इस चैंपियंस ट्रॉफी में शामिल होने से, और पाकिस्तान के लिए आईसीसी का जो इतना बड़ा इवेंट है इसकी क्या अहमियत है। तो हमें ज्वाइन किया है Waseem Altaf साहब ने पाकिस्तान से। प्रोग्राम में वसीम साहब आपका खैर मकदम है।
Thank you very much.
Waseem साहब, मेरे लिए तो ये बिल्कुल भी हैरान करने वाली बात नहीं थी कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड कुछ ऐसा ही फैसला लेगा। इससे पहले भी हमने जब एशिया कप आज से दो साल पहले हुआ तब भी हमने कुछ ऐसा ही रवैया देखा इंडिया की तरफ से। इंडियन टीम पाकिस्तान क्यों नहीं आना चाहती, क्या वजह है?
देखिए, मेरा ज़ाती ख़्याल ये है कि ये सिक्योरिटी कंसर्न से ज़्यादा ये एक पॉलिटिकल डिसीजन है।
हम्म।
अब ये देखिए कि अ, पिछले दो साल में तीन दफ़ा न्यूज़ीलैंड की टीम यहाँ पे आई पाकिस्तान में, और अ, दो दफ़ा इंग्लैंड की टीम आई, एक दफ़ा ऑस्ट्रेलिया की टीम आई है, कोई सिक्योरिटी का इशू नहीं हुआ।
हम्म।
तो और भी पिछले सालों में टीम्स यहाँ पे आती रहीं, कोई ऐसा एज़ सच इशू नहीं हुआ। तो अब मेरा नहीं ख़्याल कि कोई इतना बड़ा कोई सिक्योरिटी इशू है इस वक़्त, और अ, बहुत अ, वैसे हमारे यहाँ स्ट्रिक्ट इंतज़ामात किए जाते हैं सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए, ख़ास तौर पे जब से वो श्रीलंका का एक वो वाक़या हुआ है उसके बाद से।
हम्म।
यानी मैं इस जिस शहर में रहता हूँ इस्लामाबाद में, वहाँ पे यानी क्रिकेट टीम ने सड़क से जिस सड़क से गुज़रना हो वो पूरी रोड ब्लॉक कर दी जाती है और बाकायदा सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो टेक ओवर कर लेती हैं और हर तरह से सिक्योरिटी का ख्याल रखा जाता है।
तो मेरा नहीं ख़्याल कि सिक्योरिटी कंसर्न जो है वो कोई इतना ग्रेव इशू है यहाँ पे। प्रोबेबली ये एक पॉलिटिकल डिसीजन है इंडियन गवर्नमेंट का कि पाकिस्तान में क्रिकेट टीम को नहीं भेजना। और अब वो आ, उसके बहुत से फैक्टर्स हैं, बहुत सी उनके अपने आ, अपनी जस्टिफिकेशंस हो सकती हैं इस हवाले से, बहुत से रीजंस हो सकते हैं, लेकिन कम से कम मैं समझता हूँ कि ये सिक्योरिटी इशू नहीं है। और ये जो इन्होंने हाइब्रिड एक रिजीम की भी बात की है, उसके लिए भी पाकिस्तान ने एक तरह से आ, अपनी आमादगी ज़ाहिर नहीं की कि वो, वो हो जाए। तो अभी तो डोल्ड्रम्स में है जी सारा कुछ।
जी, ऐसा ही है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि मामला सिक्योरिटी का तो कम से कम नज़र नहीं आता। वजह उसकी ये है कि जो हॉकी की टीम है वो आती रही है यहाँ पे, आपकी कबड्डी की टीम आती रही है, आपके जो दूसरे छोटे-मोटे जो स्पोर्ट्स हैं, जिनकी ज़्यादा इतनी व्यूअरशिप शायद ना हो, उनकी टीमें आती रही हैं, तो फिर क्या उन शहरियों की जान की कीमत कम थी in comparison to say the Indian cricket team? तो ये तो कोई बात ना हुई। अच्छा वसीम भाई, हमारे पॉलिटिशियंस की तरफ से माजी में जो बयान रहे हैं, वो कुछ इस तरह के रहे हैं कि जी जब तक पाकिस्तान की तरफ से दहशतगर्दी बंद नहीं हो जाती, जब तक कि जम्मू कश्मीर में कोई अमन और चैन की सूरत हाल वहाँ पे नहीं हो जाती, तब तक हम जी पाकिस्तान से ऐसा कैसे हो सकता है कि इधर हमारे जवान जो हैं, हम उनकी डेड बॉडीज उठा रहे हों, अगले दिन हम कोई लाहौर के अंदर क्रिकेट मैच खेल रहे हों, तो उन लोगों को आप क्या आर्गुमेंट देंगे?
देखिए, बात ये है कि मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि स्पोर्ट्स को और कल्चरल एक्टिविटीज़ को और इंटेलेक्चुअल जो मुख्तलिफ़ इस तरह की सरगर्मियाँ होती हैं, उनको मेरा ख़्याल है कि पॉलिटिक्स से अगर हम अलहदा रखें तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा।
हम्म।
वो जो इश्यूज़ हैं, अगर वो वाकई ही वो यकीनन वो भी इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं, लेकिन उनको हम किसी और फोरम के ऊपर डिस्कस कर सकते हैं और आ, उसके लिए भी मुख्तलिफ चैनल्स हैं जिनको एड्रेस किया जा सकता है। लेकिन मेरा ख्याल है कि जो स्पोर्ट्स हैं, जैसे अब कबड्डी की टीम अगर आ गई है यहाँ पे, हॉकी की टीम आ गई है, तो कोई हर्ज नहीं है। ये सिलसिला जो है, ये आपको पता है कि पूरे बर्रे सग़ीर के जो अवाम हैं, उनकी जो क्रिकेट में दिलचस्पी है, उसमें भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो मैचेस होते हैं, वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सबसे ज़्यादा जो दिलचस्पी ली जाती है साउथ एशिया में, वो इंडिया पाकिस्तान के दरमियान जो मैचेस हैं उनमें ली जाती है।
सही।
तो अब एक तरह से आप डेढ़ अरब से ज़्यादा, यानी डेढ़ सौ करोड़ से ज़्यादा लोगों को आ, आप महरूम भी कर रहे हैं उससे।
आ, एक बहुत एक दिलचस्प जो एक India Pakistan के दरमियान एक मैच खेले जाएंगे इस हवाले से। और दूसरी तरफ फिर ये है कि जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं, मेरा ख्याल है उनको थोड़ा सा अगर हम अलहदा रख लें और कंसंट्रेट करें कि यार हमने आवाम को एक अच्छी एक मयारी एंटरटेनमेंट देनी है, मयारी खेल प्रेजेंट करना है, तो मेरा ख्याल है ये मुनासिब होगा। बाकी वो जो दूसरे इश्यूज हैं उनको हम किसी दूसरे फोरम पे उस पे इनिशिएटिव लिया जा सकता है आ, आ, कि हम उनको भी एड्रेस करें। जी अरविंद।
जी सही। अच्छा वसीम साहब, बहुत सारे हिंदुस्तान के अंदर जो लोग हैं वो ये कहते हैं, जब उनसे ये पूछा जाता है कि जी आप ये बताएं कि आपके फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर साहब अभी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का समिट अटेंड करने के लिए इस्लामाबाद क्यों गए, तो उसके जवाब में वो ये दलील देते हैं कि भाई कोई बायलैटरल कोई विजिट के लिए तो नहीं गए थे ना, ऐसा तो नहीं है ना कि वो सिर्फ पाकिस्तान से ही मिलने गए थे। अब पाकिस्तान होस्ट है एक आलमी फोरम का, एक इंटरनेशनल फोरम का पाकिस्तान होस्ट है, तो हमें वहां पे तो फिर जाना पड़ता है। तो मैं उन लोगों को यही दलील देता हूं कि आप कोई बायलैटरल सीरीज ना खेलें, जिस तरह से आप कोई बायलैटरल आपके टॉक्स नहीं हो रहे हैं, कोई विजिट नहीं हो रहे हैं लीडरशिप की, तो आप ही कोई बायलैटरल सीरीज ना खेलें। लेकिन अगर वही इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का कोई टूर्नामेंट हो जिसके तहत इंडिया को वहां शामिल होना हो, जस्ट because कि पाकिस्तान होस्ट है भाई उनतीस साल बाद उस इवेंट का, जैसे वो अभी होस्ट था एससीओ के समिट का, तो फिर उसमें शामिल होने में आपको क्या मसला है? तो इन लोगों को आप क्या कहेंगे, आपकी तरफ से क्या आर्ग्यूमेंट होगी?
मैं बिल्कुल आपसे एग्री करूंगा। देखें, बात यह है कि जब बहुत से दूसरे मुल्कों की टीमें अगले साल 2025 में फरवरी मार्च में जब ये चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है आएंगी, तो इंडिया को भी आना चाहिए इसमें। और एक इंटरनेशनल इवेंट है ये, ये एक बायलैटरल इवेंट नहीं है।
हम्म।
और उसमें तो सबकी सिक्योरिटी जो है वो उसकी एक एक जितनी अहमियत होगी।
सही।
और इंडिया और पाकिस्तान का अगर मैच नहीं होता, अगर इंडिया आउट हो जाता है इससे, तो मैच की समझें कि 60-70% जो दिलचस्पी है इंडियंस की और पाकिस्तानियों की, वो ख़त्म हो जाएगी।
हम्म हम्म ट्रू।
तो आ, मेरा ख्याल है कि सिंस ये कोई बायलैटरल इवेंट नहीं है, ये तो इंटरनेशनल इवेंट है। और जैसे एससीओ में जयशंकर आए हैं, तो इसमें भी इंडियन टीम को आना चाहिए और खेलना चाहिए यहाँ पे। और क्या पता कि क्रिकेट और स्पोर्ट्स और दूसरी जो कल्चरल हमारे दरमियान एक्सचेंजेस हैं, वही एक रास्ता हमवार कर दें कि हम पॉलिटिकल लेवल पे भी दूसरे इश्यूज जो हैं उनको डिस्कस करना शुरू कर दें। तो एक तरह के कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं ये।
और मेरा ख़्याल है कि इनको अवॉइड नहीं करना चाहिए बल्कि पार्टिसिपेट करना चाहिए।
जी, बिल्कुल। वसीम भाई, हमारे बहुत सारे जो राइट विंग के लोग हैं और हमारी जो गवर्नमेंट है, उनका ये बड़े अरसे से बयानिया रहा है कि हम इनके साथ में किसी भी किस्म का कोई भी कल्चरल टाइज़, स्पोर्टिंग टाइज़ नहीं रख सकते, क्योंकि ये जम्मू कश्मीर के अंदर जिस जिस तरह से दहशतगर्दी फैलाते हैं, इनोसेंट सिविलियंस का कत्ल करते हैं, हमारे फ़ौजियों को मारते हैं। तो मैं इन लोगों को ये कहता हूँ कि भाई फिर आप ये कहें कि हम पाकिस्तान से किसी भी फोरम पे नहीं खेलेंगे, फिर वो चाहे आईसीसी का कोई इवेंट हो या फिर कोई बायलैटरल कोई इवेंट हो, कोई एशिया कप हो, हॉकी की टीम हो, football, volleyball, you name it. लेकिन हमारा ये जो स्टांस है कि जी हम जो पिक एंड चूज़ करते हैं कि ठीक है आईसीसी का इवेंट अगर घर में हो रहा हो हमारे इंडिया में, तब पाकिस्तान को बुला लेंगे, उनके यहाँ पर हम नहीं जाएँगे। हाँ, किसी तीसरे के मुल्क में जाके वहाँ जाके हम खेल लेंगे। अगर पाकिस्तान से खेलना या पाकिस्तान से इस किस्म के जो स्पोर्टिंग कल्चरल टाइज़ हैं, अगर मसला वो है, तो फिर तो हमें पाकिस्तान को बिल्कुल ही बॉयकॉट कर देना चाहिए हर इवेंट से। फिर वो चाहे कोई आईसीसी का इवेंट हो, कोई कोई दूसरे किसी स्पोर्ट का इवेंट हो, हर इवेंट से हमें बैक ऑफ कर जाना चाहिए। कैसे देखते हैं हमारी हुकूमत के और हमारे राइट विंग के जो सपोर्टर्स हैं, उनके इस स्टांस को आप?
मेरा ख़्याल है कि देखिए अ, मैं महसूस कर रहा हूँ कि इंडियन अ, गवर्नमेंट का जो एक अ, स्टांस है ना वो बड़ा इनफ्लेक्सिबल हो गया है हर मामले यानी ये सिर्फ़ क्रिकेट तक महदूद नहीं है, वीज़ाज़ का जो इश्यू है, जिसका मैं खुद भी शिकार हूँ इस वक़्त के तकरीबन 6 महीने से ज़्यादा हो गया मुझे वीज़ा नहीं दिया गया।
हुँ। ट्रू।
हालाँकि मैं 2 दफ़ा इंडिया जा चुका हूँ, मैं एक सीनियर सिटीज़न हूँ, मैं मैं एक अ, जाना-पहचाना चेहरा हूँ अ, सोशल मीडिया पे। इस सब के बावजूद भी और मैं एक पीस एक्टिविस्ट हूँ और इंडिया पाकिस्तान के दरमियान अच्छे रिलेशंस चाहता हूँ, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड वो वीज़ाज़ इश्यू नहीं कर रहे। इसके बरक्स पाकिस्तान जो है वो वीज़ाज़ इश्यू कर रहा है इंडियंस को, वहाँ जो पाकिस्तान का हाई कमीशन है वहाँ इंडियंस आ रहे हैं यहाँ पे काफ़ी। इसी तरह अब क्रिकेट जो है, क्रिकेट में भी वो कह रहे हैं कि हम यहाँ पे आके नहीं खेलेंगे। फिर उन्होंने ये भी कहा है जी कि हम कोई बातचीत नहीं करेंगे। तो मेरा ख़्याल है कि थोड़ा-सा अ, ठीक है, पाकिस्तान अ, की तरफ से ज़्यादतियाँ हुई हैं, मैं बिल्कुल मानता हूँ इस चीज़ को, मैं बिल्कुल डिनाई नहीं कर रहा इस चीज़ को। लेकिन दरवाज़े सारे के सारे बंद नहीं करने चाहिए।
सही है।
हम हमसाये तो हैं ना, अब हम ये तो नहीं कर सकते कि हम हमसाये अ, का जो स्टेटस है उसको ख़त्म कर दें। हमसाये तो हम रहेंगे, बॉर्डर्स तो हम चेंज नहीं कर सकते, वो तो हमने रहना है हमेशा।
हुँ, हुँ।
तो मेरा ख़्याल है कि अ, एक आध दरवाज़ा जो है वो खुला रखना चाहिए और नेगोशिएशंस चलती रहनी चाहिए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होती रहनी चाहिए और इतनी इनफ्लेक्सिबिलिटी नहीं होनी चाहिए। ख़ास तौर पे उन मामलात में।
अ, जो एज़ सच सियासी है ही नहीं। स्पोर्ट्स जो हैं उनको सियासत से अलहदा रखना चाहिए। कल्चरल एक्सचेंजेस को सियासत से अलहदा रखना चाहिए। पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को सियासत से अलहदा रखना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये थोड़ा-सा अ, सोचना चाहिए जो अ, डिसीज़न मेकर्स हैं उनको कि बहरहाल अ, अगर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी दोनों मुल्कों के दरमियान में तो उसी से हालात बेहतर होंगे और हालात में अ, बेहतरी इसी तरह आएगी कि अ, कुछ चैनल्स जो हैं वो खुले रखे जाएँ।
तो वसीम साहब, हमारा जो राइट विंग तबका है उसके इस स्टांस को आप किस तरह से देखते हैं कि वो आपसे इंडिया में खेल लेंगे, पाकिस्तान की टीम अगर वहां आए, आपसे किसी दूसरे मुल्क में भी खेल लेंगे, कोई आईसीसी का या कोई दूसरा इवेंट होगा, बायलैटरल नहीं खेलते, चलें कोई बात नहीं, समझ में आती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जाके खेलने में क्या मसला है? आपको क्या लगता है वो कौन सी चीज है जिसके चलते हमारी हुकूमत पाकिस्तान के अंदर भेजना नहीं चाहती अपनी टीम को?
देखिए अ, मेरा ख़्याल है कि देखें अगर ये इवेंट पाकिस्तान में होता है, इंडिया आता है, तो इंडिया के आने से जो एक एस्टीमेट है वो ये है कि ये अगर यहाँ पे मुनक़िद हो तो कोई 65 मिलियन डॉलर्स का पाकिस्तान को इससे फ़ायदा होगा।
Very good. हम्म।
अब अगर यहाँ नहीं होता ये इवेंट अ, मिसाल के तौर पे इंडिया नहीं आता यहाँ पे, तो वो 65 मिलियन डॉलर्स तो गए।
इसका मतलब ये है कि हम पाकिस्तान को इकोनॉमिकली डैमेज करना चाहते हैं, उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, पाकिस्तान की क्रिकेट को खत्म करना चाहते हैं। कुछ लोग ये कहेंगे ये तो हमारा जो है पाकिस्तान के लिए एक साबोटाज करने वाला रवैया है, पाकिस्तान की क्रिकेट को।
अच्छा, सिर्फ यही नहीं है।
हम्म।
अगर फ़र्ज़ कर लें कि पाकिस्तान विड्रॉ करता है आईसीसी से मिसाल के तौर
हम्म।
तो उससे सैंक्शंस भी लग सकती हैं पाकिस्तान के ऊपर। उससे जो फंडिंग होती है आईसीसी की तरफ से वो ख़त्म हो जाएगी। तो बहुत हैवी स्टेक्स हैं फाइनेंशियल टर्म्स में, ठीक है जी।
जी जी।
तो मेरा ख़्याल ये है कि अ, इंडिया ये इंडिया ये नहीं कह रहा कि हम नहीं खेलेंगे।
हम्म।
वो कह रहा है जी हाई
लेकिन पाकिस्तान में मेरी बात सुनिए, अगर पाकिस्तान में टूर्नामेंट नहीं होता है तो टूर्नामेंट एक हाइब्रिड शक्ल में लेट्स अज्यूम कि अगर होता है तो उसमें तो अगर इंडिया सेमीफाइनल में पहुंच गया तो आपको सेमीफाइनल भी बाहर कराना पड़ेगा, अगर फाइनल में पहुंच गया तो फाइनल भी आपको बाहर कराना पड़ेगा।
हाँ, हाँ।
तो भाई पाकिस्तान के लोगों के हाथ में क्या लगा? वो जो होस्ट हैं उस टूर्नामेंट के, वहां के जो नौजवान हैं जिन्होंने पिछले 16-17 साल से अपने मुल्क में कोई इंडियन टीम को ही नहीं देखा, किसी प्लेयर को नहीं देखा। 2008 में हमारी टीम लास्ट टाइम पाकिस्तान गई थी, 29 साल हो गए हैं, कोई आईसीसी का इवेंट नहीं देखा है पाकिस्तान के बच्चों ने।
एक नौजवान नस्ल पूरी जवान हो चुकी है इन इन 29 इयर्स के अंदर वसीम साहब। उन लोगों के लिए तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो कोई वैसे ही पाकिस्तान के अंदर एंटरटेनमेंट के जो इतने ऑप्शंस हैं नहीं लोगों के पास में, कोई बड़ा टूर्नामेंट होगा, इसी बहाने लोगों का थोड़ा माइंड डाइवर्ट होगा, वो थोड़ा खेलों की तरफ जाएँगे, कल को कोई म्यूज़िक, कोई मूवीज़ की तरफ जाएँगे। तो ये तो एक अच्छी चीज़ है, हमसाये के अंदर अगर इस तरह की कोई एक तब्दीली आती है, उसको तो देख के हर किसी को उसे वेलकम करना चाहिए, ना कि उन्हें ये कहें कि ना तो तुम्हारे यहाँ क्रिकेट होगी, ना या तुम्हारे यहाँ पे किसी भी किस्म की एंटरटेनमेंट होगी, तुम जाओ और उसी दलदल में धँसे रहो जहाँ पर तुम्हें पिछले 29-30 साल से डाला हुआ है। तो हम किस तरह का पैगाम दे रहे हैं पाकिस्तान के यूथ को? ये आपसे जानना चाह रहा हूँ, कैसा महसूस करेंगे वो जब उन्हें ये पता चलेगा?
जी, मैं बिल्कुल आपसे एग्री कर रहा हूँ कि देखिए इंडिया और पाकिस्तान का जो मैच होता है ना, वही जान होती है इस पूरे टूर्नामेंट की, इस पूरी ट्रॉफ़ी की जान वही होती है और अ, लोगों की नज़रें इसी पे होती हैं, ख़ास तौर पे जो नौजवान हैं, वो यही चाहते हैं कि फाइनल तक दोनों टीमें पहुँचें और दोनों के दरमियान जो मुकाबला है फाइनल अ, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हो।
ट्रू।
बहुत ज़्यादा एंथुसियाज़्म है, बहुत ज़्यादा एक एक कह लें कि क्रिकेट जो है वो एक बहुत फ़ेवरेट एक स्पोर्ट्स है इंडिया में और पाकिस्तान में और बड़े शौक से देखा जाता है। जब इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है तो बाज़ार बंद हो जाते हैं, लोग अपने टीवी के साथ चिपक के बैठ जाते हैं। एक बहुत एक अ, बड़ी अपॉर्च्युनिटी होती है कि दो मुल्कों को, दो देशों के जो क्रिकेट क्रिकेटर्स हैं उनको लोग स्क्रीन पे देखें। तो मेरा ख़्याल है कि ये अ, कोई बहुत अच्छा स्टेप नहीं होगा कि अगर इस तरीके से रिफ्यूज़ किया जाए। मेरा ख़्याल है कि रिकंसिडर करना चाहिए इसको और
वो ठीक है। क्या समझते हैं आप कि कितना बड़ा नुकसान होगा Pakistan Cricket बोर्ड को, Pakistan Cricket के चाहने वाले जो लोग हैं उन्हें और कंट्री का जो एक मोराल होता है कि यार हम एक हम भी कुछ होस्ट करने वाले हैं, हमारे यहाँ भी कोई बड़ा इवेंट आएगा। It's a matter of pride. So how would they feel about it जब अगर ये पूरा टूर्नामेंट ही ये भी बातें हो रही हैं कि शायद किसी तीसरे मुल्क में शिफ्ट ही कर दिया जाए?
देखिए ना <laughs> ये डेफ़िनेटली एक तो इसका फाइनेंशियल लॉस है, फिर इसका जो एक साइको सोशल लेवल पे जो फ्रस्ट्रेशन होगी इससे कि एक बड़े लंबे अरसे के बाद हम अ, एक एक इंटरनेशनल इवेंट जो है वो यहाँ पे हम करवाने जा रहे हैं, चैम्पियंस ट्रॉफ़ी है ये आईसीसी की। तो अगर उसमें इंडिया पार्टिसिपेट नहीं करता तो मैं समझता हूँ कि उससे डेफ़िनेटली एक बहुत फ्रस्ट्रेशन जनरेट होगी और उसका ओवरऑल लोगों के ऊपर, ख़ास तौर पे नौजवानों पे एक नेगेटिव इम्पैक्ट होगा कि यार ये क्या हो रहा है? ये क्यों आखिर नहीं हो रहा? ऐसी कौन-सी सिचुएशन यहाँ बन गई है कि एससीओ तो हो सकती है यहाँ पे, लेकिन अ, यहाँ पे चैंपियंस ट्रॉफी नहीं हो सकती।
हम्म। सही है जी। एक मल्टीलैटरल पॉलिटिकल इवेंट को अटेंड करने के लिए इंडियन जो लीडरशिप है वो पाकिस्तान आ सकती है, लेकिन वही एक मल्टी स्पोर्टिंग इवेंट हो पाकिस्तान के अंदर जहाँ पे दुनिया भर से इंटरनेशनल टीम्स आ रही हो, वहाँ पे इंडिया नहीं आ सकता पाकिस्तान।
मेरा ख़्याल
हमें इसमें प्रॉब्लम नहीं है। मैं मैं फिर से ये बात दोहरा दूं कि पाकिस्तान अगर इंडिया आके खेले आईसीसी के इवेंट में, लेकिन हम वहां नहीं जाना चाहते। सिक्योरिटी का कंसर्न है, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी कुछ प्लेयर्स ने ऐसा कहा है, मैंने तो किसी प्लेयर को नहीं सुना, मगर ऐसा कोट किया जा रहा है हमारे मीडिया में कि कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो सिक्योरिटी के लिए वाकई में कंसर्न्ड हैं और वो पाकिस्तान नहीं जाना चाहते। ऐसे लोगों को मैं एक मशवरा देना चाहता हूं कि भाई आप ऐसा करें कि हेलीकॉप्टर लें और अमृतसर से आप आएं वाघा के बॉर्डर तक, अटारी बॉर्डर तक आएं, वहां से आप बाय फुट जाएं 50 मीटर बॉर्डर क्रॉस करें, वहां से जो है दूसरा हेलीकॉप्टर लें जो आपको सीधा गद्दाफी स्टेडियम में लेके जाएगा लाहौर में, आप मैच खेलें और वापस इंडिया हेलीकॉप्टर से चले जाएं। तो ये तो उसमें तो किसी को मसला भी नहीं होगा। आप रात अपने होटल में गुजारें, अमृतसर में गुजारें, बड़ा अच्छा शहर है, हम्म, दरबार साहब के भी दर्शन करें और आप चैन से सोएं और मैच जब भी खेलना हो हेलीकॉप्टर लें और आधे घंटे के अंदर आप पहुंच जाएंगे। ये ठीक वैसे ही है जैसे हमारे यहाँ पे कुछ स्टेडियम्स हैं जो शहर से थोड़े से बाहर हैं, तो उन स्टेडियम्स में अगर आपने मैच खेलने के लिए जाना हो 30-40 मिनट तो वैसे ही आपको लग जाते हैं ट्रैफिक के अंदर। तो आप ये समझें कि भाई ट्रैफिक में हमें आधा घंटा लगेगा, 40 मिनट लगेंगे और आप इंडिया जाएं और वापस आ जाएं, ये अप डाउन कर लें। वैसे भी पीसीबी कह रहा है कि इंडिया के सारे मैचेस हम लाहौर में ही रखने वाले हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा शायकीन हिंदुस्तान से मैच देखने के लिए आ सकें। इस पे क्या कहेंगे वसीम भाई?
मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ जी, दो हेलीकॉप्टर्स की भी ज़रूरत नहीं है, एक ही हेलीकॉप्टर में बैठें, अमृतसर के किसी फाइव स्टार होटल में वहाँ पे स्टे करें, बड़ा अच्छा होटल है रेडिएंट, वहाँ पे आ, वहाँ पे स्टे करें।
हम्म हम्म। रेडिसन,
रेडिसन, सॉरी रेडिसन, वो हमारे एक दोस्त हैं राजन सोनी, तो उनका उनका है वो।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा।
वो वहाँ से रेडिसन में स्टे करें रात को, सुबह हेलीकॉप्टर पे वहाँ से बैठें और सीधा कज़ाफ़ी स्टेडियम आएँ, मैच खेलें और वहीं से हेलीकॉप्टर पे बैठें और वापस पहुँच जाएँ, रेडिसन पहुँच जाएँ वहाँ पे। यानी
मैंने इसलिए कहा कि हो सकता है कोई कह दे, पाकिस्तान ये कह दे कि जी इंडियन हेलीकॉप्टर पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल नहीं हो सकता, या पाकिस्तान या इंडियन गवर्नमेंट कह दे कि जी पाकिस्तान का हेलीकॉप्टर इंडियन हुदूद में कैसे आ गया। तो I thought कि ओके भाई बॉर्डर पे आके छोड़ दो, वहां से दूसरा ले लो, क्या दो मिनट की बात है।
नहीं, वो अ, अ, मोदी जी अभी पाकिस्तान के ऊपर से गुज़र के इंडिया गए थे, अभी चंद हफ्तों पहले।
हाँ, ये बात भी सही है, वेरी गुड, अच्छी आर्गुमेंट है।
तो अगर वो अगर वो गुज़र सकते हैं पाकिस्तान की हुदूद में से अपने जहाज़ के साथ, तो हेलीकॉप्टर क्यों नहीं आ सकता यहाँ पे? और उसी हेलीकॉप्टर पे आएँ और उसी हेलीकॉप्टर पे आप वापस चले जाएँ।
सही है जी। हाँ, फ्लाइट ले लें अ, आप अमृतसर के एयरपोर्ट से इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और लाहौर एयरपोर्ट पे आएँ और वहाँ से स्टेडियम में मैं तो कहता हूँ हेलीकॉप्टर ज़्यादा बढ़िया है।
करें।
It will take a lot hmm.
नहीं, नहीं, helicopter Helicopter Radisson के लॉन से टेक ऑफ करे और कज़ाफ़ी स्टेडियम लॉन में आके लैंड करे एक साइड पे और वहीं से वो क्रिकेट खेलें और जब खेल चुके हैं, तो वहीं से हेलीकॉप्टर पे बैठें और सीधा अमृतसर मेरा ख़्याल है ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट का रास्ता होगा लाहौर से अमृतसर का हेलीकॉप्टर से, मैक्सिमम।
क्या बात है! हुँ। हाँ, हेलीकॉप्टर में तो 10 मिनट लगेंगे जी।
10 मिनट लगेंगे। 25 अ, 25 मील दूर है ना लाहौर से अमृतसर जो है।
मैक्सिमम। जी, जी, ऐसा ही है।
तो ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट लगेंगे टेक ऑफ वो करे वहाँ से और फ्लाई करे और वहाँ से लैंड करे जाके। 10 मिनट।
सही है, सही है।
तो ये किया जा सकता
अच्छा, मज़े की बात ये है वसीम भाई कि हमारा राइट विंग तबका पाकिस्तान के साथ में अपनी टीम को खेलते हुए नहीं देख देख सकता पाकिस्तान के अंदर। लेकिन पाकिस्तान की टीम के साथ इंडिया में मैच हो या दुनिया में कहीं भी मैच हो, तो शायद ही कोई बंदा होगा इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो कि टीवी पे अपनी न अपनी नज़रें जमा के और वो मैच ना देख रहा होगा। तो कितना बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन है हम लोगों के अंदर कि हम चाहते हैं कि खेलें मगर कहीं और जाके खेलें, हमारे पाकिस्तान चले जाने से पाकिस्तानियों की जेब में चार पैसे ना आ जाएँ, हमें तकलीफ़ इस बात से है। देख लें यार ये मुल्क जो है जिस पे बड़ा हम प्राइड लेते हैं, बदकिस्मती से जो अब तक की जो रिपोर्ट्स आई हैं और जो हमारा रवैया है, उसको देखकर तो ऐसा ही महसूस होता है कि बस सारी ले-दे के बात ये है कि यार पाकिस्तान की जेब में चार पैसे ना चले जाएँ। हम कैसे जो है इनको नुकसान पहुँचाएँ, एक है इकोनॉमी को कैसे हम जो है इनकी जो है कोई भी अगर कोई अच्छी इसके अंदर कोई खुश-आइंद बात हो रही हो, चार लोग देखने जाएँगे, कुछ पैसे आएँगे, तो वो ना आ जाए। ये बड़ा एक मायूस कुन रवैया है और ज़ाहिर-सी बात है हमारे जैसे जो लोग अमन की ख़्वाहिश रखते हैं, उनके लिए तो एक बहुत बड़ा सेटबैक है। मैं तो ये बात बबांगे दोहल कहता हूँ कि भाई पीस कोई इतना भी बुरा आइडिया नहीं है, जिस जितना इसको आजकल हमारे यहाँ पे भी बना दिया गया है। चलो वसीम भाई आखिरकार जो भी होगा हम देख लेंगे। फ़िलहाल आपसे ये दरख़्वास्त है कि हिंदुस्तान के अवाम को आप एक पैगाम दें और हुकूमत को भी कि यार हम क्या करें ऐस ये जो इस इस टूर्नामेंट के हवाले से हमें क्या कुछ करना चाहिए?
मेरे ख़्याल में तो इंडियन टीम को आना चाहिए यहाँ पे और ये एक ख़ैर-सगाली का पैगाम होगा। इससे दोनों मुल्क के मुल्कों के दरमियान जो अमन का एक प्रोसेस है, जिसकी सब पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी ख़्वाहिश रखते हैं, वो आगे बढ़ेगा। एक एतमाद साज़ी होगी। लोगों मौका मिलेगा और जो एक टेंशन है वो कम होगी दोनों मुल्कों के दरमियान। दोनों मुल्कों के जो पीस लविंग लोग हैं उनको इनकरेजमेंट मिलेगी और वो जो एक इंतहा पसंदाना जो बयानिया है वो उसको ज़रब पहुंचेगी इससे। तो मेरा ख़्याल है कि हमें इस हवाले से दोनों मुल्कों के अवाम को और ख़ास तौर पे जो इंडियन अवाम है उनको अपनी गवर्नमेंट को थोड़ा-सा कहना चाहिए कि हमें क्रिकेट खेलना चाहिए और पाकिस्तान जाने में कोई हर्ज नहीं है और कोई ऐसा सिक्योरिटी का मसला नहीं है और हम एक मयारी क्रिकेट देखना चाहते हैं और कई सालों से जो हमने नहीं देखा। तो मेरा ख़्याल है यही चीज़ें जो हैं ये इनके ऊपर ज़ोर देने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं वसीम साहब। आखिर में मैं हिंदुस्तान के अवाम और हमारे हुक्मरान तबके को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि भाई पाकिस्तान के बगैर इंटरनेशनल क्रिकेट भी ना अधूरी सी होगी। अगर Pakistan Cricket नहीं खेलेगा ना इंटरनेशनल इवेंट्स में जाके या कहीं पे भी, तो वर्ल्ड क्रिकेट को बड़ा नुकसान होगा। और हम जिस जीत के लिए इंतज़ार करते हैं कि कोई आईसीसी का टूर्नामेंट हो, वर्ल्ड कप हो, चैंपियंस ट्रॉफी हो, कि जी इंडिया पाकिस्तान का मैच हो और उसमें हमारी टीम जीते, तो वो जो हमारी जीत है ना, चाहे हम वर्ल्ड कप जीत जाएँ कल को, लेकिन अगर उस वर्ल्ड कप में पाकिस्तान नहीं होगा ना, तो वो जीत भी बड़ी एक अधूरी सी जीत होगी। तो कम से कम अगर आपने राइवलरी के तौर पे ही अगर आपने ज़िंदा रखना है, तो कम से कम ये स्पोर्टिंग राइवलरी इसका ज़िंदा रहना बहुत ज़रूरी है। इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए उसके जो चाहने वाले हैं, उसके लिए India Pakistan की जो स्पोर्टिंग राइवलरी है, उसका होना बहुत ज़रूरी है। आखिर में उन तमाम लोगों को जो ये कहते हैं कि तुम्हें हमारे जवान नहीं मरते हुए दिखाई दे रहे, तुम्हें कश्मीर में अवाम मरते हुए नहीं दिखाई दे रहे, तो फिर मैं उनसे ये कहूँगा कि ठीक है, तो फिर आप एक फ़ैसला लें कि आपने पाकिस्तान के साथ किसी भी फोरम पे, ना ही तो आपने आपके लीडर्स ने मिलना है, ना ही आपने किसी भी खेल के मैदान में पाकिस्तान का सामना करना है। फिर वो चाहे कोई भी खेल हो, कोई भी खेल हो दोस्तों, फिर वो चाहे क्रिकेट हो, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, कबड्डी, हमने कहीं नहीं खेलना। और अगर पाकिस्तान खेल रहा है तो हो सकता है कि हमें फिर या तो हम ये कह दें या ये खेलेंगे या हम खेलेंगे, आप वो भी करना चाहते हैं तो वो भी कर लें।
लेकिन कम से कम अपना जो रवैया है, उसके अंदर से ये जो तज़ाद है, ये जो दोगलापन है, ये जो मुनाफ़िक़त है, ये जो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, इनको बाहर निकालें। उसके बाद अगर आप कोई फैसला लेते हैं, हिंदुस्तान की सरकार फैसला लेती है, हम सब उनके साथ खड़े होंगे, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है अवाम की उमंगों की तर्जुमानी तो सरकारें ही करती है। हम अब हर छोटी से छोटी चीज़ के लिए अवाम के अंदर कोई रेफरेंडम कराने तो नहीं जा सकते ना, कि भाई बताएँ टीम भेजें या ना भेजें। ये तो हमारी सरकार जो है उसके ऊपर डिपेंड करता है। कंप्लीटली उनका प्रेरोगेटिव है कि वो टीम भेजें या ना भेजें। बस मैं ये चाहता हूँ कि तय कर लें कि आपने पाकिस्तान से खेलना है या नहीं खेलना और अगर खेलना है तो हर मैदान पे खेलना है जहाँ भी आपको मौका मिले। अगर नहीं खेलना तो फिर कहीं ना खेलें। ये है मेरा पैगाम आखिर में। वसीम साहब, आज आपने वक़्त दिया, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, आपसे फिर बात होगी।
Thank you.